गणेश मेला डिगवाडीह में विधि व्यवस्था का खतरा उत्पन्न हो सकता है, थाना प्रभारी। बिहार ऑब्जर्वर के मुख्य पृष्ठ पर छपा यह शीर्षक क्या यह प्रमाणित करने के लिए पर्याप्त नहीं है कि जिला धनबाद की विधि व्यवस्था नोटों की गड्डियों के बोझ तले कराह नहीं रही है, अपनी अंतिम साँसें गिन रही है। वह अधिकारी जो पूरी तरह से उत्तरदायी है गणेश मेला डिगवाडीह में विधि व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, यदि वही अधिकारी कहता है कि गणेश मेला डिगवाडीह में विधि व्यवस्था का खतरा उत्पन्न हो सकता है, तो स्पष्ट है कि सागर की खामोश लहरों में उसने आने वाले तूफान का संकेत पा लिया है। और सागर की खामोश लहरों से आने वाले तूफान का संकेत पाने के बाद भी यदि वह नाव को मझधार में उतार रहा है तो स्पष्ट है कि उसने कुछ खा लिया है, और जितना उसने खाया है उससे अधिक उसके ऊपर वालों ने खा लिया है। और गणेश मेला डिगवाडीह की विधि व्यवस्था को गणेश जी के ही सुपुर्द कर गणेश मेला डिगवाडीह में विधि व्यवस्था का खतरा उत्पन्न हो सकता है कहकर अपना पल्ला झाड़ लिया है। एसडीएम उदय रजक को थाना प्रभारी ने भेजा रिपोर्ट, आखिर कहाँ दब गया? महोदय, एसडीएम उदय रजक को थाना प्रभारी ने भेजा रिपोर्ट और थाना प्रभारी के रिपोर्ट पर भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी का शुभ मुहूर्त देखकर भगवान गणेश की ही भांति पालथी मारकर बैठ गया उस पर हरा हरा नोट, और उसी नोट के नीचे दब गया थाना प्रभारी का रिपोर्ट। भूल चूक लेनी देनी, अब संबंध को आगे बढ़ाते हैं। सरकारी जमीन पर कैसे चल रहा है गणेश मेला? थाना प्रभारी को सीओ ने भेजा था रिपोर्ट। लो भैया, ये क्या हो गया? जिसे कील समझा था वो खंभा निकल गया। झरिया सीओ के जांच रिपोर्ट के बाद गणेश मेला हुआ अवैध घोषित। बिना लाइसेंस लिए, बिना शुल्क दिए मेला के नाम पर हो रहा है करोड़ों का घोटाला। अब तो लग गया अपने मुंह पर भी ताला। अब प्रश्न यह है कि मेले के अवैध घोषित होने के बाद यदि मेले में कोई दुर्घटना होती है तो उसके लिए जिम्मेदार कौन होगा? जवाब जवाब एक ही है, बर्बाद गुलिस्तां करने को, बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी है। जहाँ हर शाख पे उल्लू बैठा हो, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। यदि यह समाचार आपको किसी प्रकार उपयोगी लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।